नमस्कार दर्शकों, यूट्यूब के मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं आपसे चर्चा करूँगी कन्या राशि का वर्ष 2019 का राशिफल, कि कन्या राशि के जातकों के लिए वर्ष 2019 क्या लेके आया है। आइए सबसे पहले हम देखें कि कन्या राशि के लिए जो मुख्य ग्रह हैं चार, उनका क्या गोचर बना हुआ है। वृश्चिक राशि में इस समय जो है गुरु चल रहे हैं कन्या राशि के तीसरे भाव में, और धनु राशि में शनि चल रहे हैं चौथे भाव में, और साथ ही पंचम भाव में जो है मकर राशि में जो है केतु चल रहे हैं, और लाभ भाव में जो है कर्क राशि में राहु चल रहे हैं। वर्ष में ऐसा परिवर्तन होगा कि 5 मार्च को केतु जो है वो धनु राशि में प्रवेश करेंगे और शुक्र शनि के साथ युति बनाएँगे, साथ ही राहु जो है वो मिथुन राशि में प्रवेश करके दशम भाव पर गोचर करेंगे। अब हम बात करें कि कन्या राशि वालों के लिए 2019 में क्या है। 2019 में कन्या राशि वालों के लिए काफ़ी कुछ नया है। कन्या राशि के जातक जो है काफ़ी संवेदनशील होते हैं, विशालशील होते हैं, बौद्धिक प्रवृत्ति के होते हैं, यानी ये लोग लेखन से जुड़े होते हैं, अपना इंटेलेक्चुअल प्रवृत्ति होती है, पढ़ने पढ़ाने में रुचि रखते हैं, किसी न प्रकार की रिसर्च में रुचि रखते हैं, साहित्य में जुड़े होते हैं। तो ऐसे लोगों के लिए 2019 का वर्ष बड़ा वरदान लेके आया है, क्योंकि खुद देवगुरु बृहस्पति जो है तीसरे भाव में गोचर कर रहे हैं। तीसरे भाव से हम विचार करते हैं लेखन कला का, साहित्य का, साहित्य रचना का, मीडिया का, समाचार पत्रों का, एक्टिंग का। तो इस तरीके से जो कन्या राशि के जातक इस फील्ड में जुड़े हुए हैं या जो ऐसे काम में जुड़े हुए हैं, टूर एंड ट्रेवल्स का काम है, इधर उधर घूमने का काम है, जिनका बिजनेस घूमने फिरने का है, उनके लिए 2019 में बड़ी महत्वपूर्ण समय है। उनका इस समय ग्रो होगी और वो इस समय जितनी मेहनत करेंगे उसकी सफलता मिलेगी, क्योंकि कुंडली में कुछ ग्रहों की स्थिति ऐसी बन गई है कि आप अगर घर में रह के काम करेंगे तो आपको ज़्यादा सफलता नहीं है, पर अगर आप घर से बाहर जब बाहर निकलेंगे तो आपको सफलता ज़्यादा मिलेगी। इसलिए कन्या राशि के जो जातक नौकरी के लिए परेशान थे और नौकरी का प्रयास कर रहे थे, उनको कोशिश करनी चाहिए कि वो अपने जन्म स्थान से बाहर निकलें, बाहर नौकरी का प्रयास करें, उस नौकरी में उन्हें सफलता भी मिलेगी और उनको जॉब सेटिस्फेक्शन भी मिलेगी। इसके साथ ही जो जातक व्यवसाय करते हैं, व्यवसाय के लिए बहुत अच्छा समय हुआ है कि सप्तमेश गुरु जो है वो खुद ही तीसरे भाव में बैठे हैं, जो इस बात का संदेश दे रहे हैं कि अगर आप व्यवसाय को एक्सपेंड करेंगे इस समय 2019 में, अगर आप व्यवसाय को फैलाएँगे तो व्यवसाय में अच्छी ग्रोथ होगी, क्योंकि आपके लिए धन की कोई कमी नहीं है। गुरु की पोजीशन ऐसी है कि लाभ की मात्रा बिल्कुल लगातार चल रही है, तो आपके लिए कन्या राशि के जातकों के लिए धन की कोई प्रॉब्लम नहीं है, इसलिए उनको अपने व्यवसाय को बढ़ाना चाहिए और अच्छी तरह निवेश करना चाहिए। इस तरीके से हम देखें तो कन्या राशि के जातकों के लिए नौकरी और व्यवसाय के लिए बहुत अच्छा समय है, बशर्ते वो अपने इस काम को घूमने फिरने से जोड़ लें। अगर वो जितनी यात्रा, यानी 2019 का वर्ष कन्या राशि के जातकों के लिए ऐसा है कि वो जितनी यात्राएँ करेंगे उन्हें उतना लाभ होगा। ये यात्राएँ उनकी विदेश से भी संबंधित हो सकती हैं। और दूसरी बात यह है कि कन्या राशि के वो जातक जो कि जिनके लिए जो अपनी विवाह के लिए परेशान थे, उनके लिए समय बड़ा महत्वपूर्ण है, क्योंकि गुरु तीसरे भाव में गोचर करके आपके सप्तम भाव को दृष्टि दे रहे हैं। तो 2019 में कन्या राशि के जातकों की विवाह की बहुत अच्छी स्थिति बनी हुई है। हाँ, मैं ये जरूर कहूँगी जो विद्यार्थी हैं, विद्यार्थियों के लिए पढ़ाई अगर आप बहुत हायर एजुकेशन में हैं तो तो आप रिसर्च वर्क आपका अच्छा होगा, लेकिन अगर आप वो विद्यार्थी जो कि किसी कंपटीशन की तैयारी कर रहे थे उनके लिए 2019 का वर्ष थोड़ा संघर्ष में रहेगा, क्योंकि चतुर्थ भाव में जो शनि और केतु का गोचर हो रहा है वो आपका ध्यान जो है पढ़ाई से हटाएगा और आपका ध्यान भटकेगा। आप कभी मित्र मंडली में घूमेंगे, कभी घर से बाहर निकल के घूमेंगे, तो चतुर्थ भाव में शनि और केतु का गोचर जो है विद्यार्थियों के लिए अच्छा नहीं है। हाँ, जो रिसर्च वगैरह के काम में लगे हुए थे उनको तो इसमें निश्चित रूप से सफलता मिलेगी। कोई साइंटिस्ट है, कोई रिसर्च है, कोई पीएचडी वगैरह कर रहे हैं, उन कन्या राशि के जातकों के लिए अच्छा समय है। पर जो जातक कंपटीशन की तैयारी कर रहे थे, अपनी नौकरी वगैरह के लिए कोशिश कर रहे थे, उनको थोड़ी प्रॉब्लम रहेगी। साथ ही वो जातक कन्या राशि के जिनका कोई कोर्ट केस वगैरह चल रहा है उनके लिए भी उपयुक्त स्थिति नहीं है, क्योंकि शनि की जो पोजीशन बनी हुई है, केतु की जो पोजीशन बनी हुई है, वो इस बात का संदेश दे रही है कि आपके शत्रु आप पे हावी हो सकते हैं। इसलिए कोशिश करें कि 2019 में आपके कोर्ट की कम से कम डेटें पड़ें, क्योंकि अगर कोर्ट केस की डेट पड़ती है और सारी परिस्थितियां विपरीत हो तो केस आपके नेगेटिव जा सकता है। और दूसरी सबसे बड़ी बात कि कन्या राशि के जातकों को अपनी हेल्थ का बहुत ध्यान रखना है, क्योंकि हम जानते हैं कन्या राशि पे जो है चौथे भाव की ढैया चल रही है। शनि शनि की ढैया के कारण कन्या राशि के जातकों के संग सब कुछ अच्छा होते हुए, नौकरी होते हुए, बिजनेस होते हुए, विवाह की संभावना होते हुए और यानी इनकम भी लगातार होते हुए भी कुछ ऐसी परिस्थितियां होंगी कि वो मन में थोड़ा सा अशांत महसूस करेंगे, कुछ उनके अंदर निराशा आ जाएगी, वो कई बार किसी काम को छोड़ने की कोशिश करेंगे, उन्हें लगेगा कि हम इस काम को शायद करने में समर्थ्य नहीं है हमारे में। तो उनका शनि क्या करता है, आप में नेगेटिविटी पैदा करता है। तो इस ढैया का प्रभाव है, इसलिए आप थोड़ी सी हिम्मत रखिए, अपने काम के प्रति उत्साह बढ़ाइए, क्योंकि आपको पराक्रम से काम लेना है। आपके पराक्रम भाव पे खुद देवगुरु बृहस्पति का भ्रमण हो रहा है, आप हिम्मत से काम लीजिए। सबसे बड़ी बात है कि आपके साथ भाग्य का साथ है। आप अगर मेहनत करेंगे तो आपको सफलता हंड्रेड परसेंट मिलनी है, क्योंकि आपको मेहनत करेंगे ऊपर से भाग्य का साथ है तो काम में सफलता मिलेगी। इसलिए आप जो शनि का ढैया के प्रभाव के कारण आपके अंदर जो नेगेटिविटी आ रही है उसको दूर हटाइए और अपने कामों को आगे बढ़ाइए। बस सबसे बड़ी बात ध्यान रखनी है, आपको अपनी हेल्थ का ध्यान रखना है। साथ ही आपको इस बात का ध्यान रखना है कि जो जातक नौकरी में थे उनकी इस समय जो है 2019 में ट्रांसफ़र होने की भी संभावना बनी हुई है। हो सकता है ट्रांसफ़र होकर उन्हें अपने जो है जहाँ पे वो पोस्टेड थे उससे बाहर जाना पड़े, तो उस प्रकार का कोई विपरीत ट्रांसफ़र ना हो, इसके लिए कोई प्रयास करिए और ज़्यादा टेंशन मत लीजिए, क्योंकि इन ग्रह गोचर में अगर आपका ट्रांसफ़र होता है तो ट्रांसफ़र आपके लिए हंड्रेड परसेंट पॉजिटिव जाएगा। तो ये तो रहा कन्या राशि वालों का गोचर। साथ ही कन्या राशि के वो जातक जो कि राजनीति से जुड़े हुए थे उनके लिए पाँच मार्च के बाद का समय बड़ा ही बहुत बढ़िया है, क्योंकि पाँच मार्च के बाद राहु जो है मिथुन राशि में आपके दशम भाव पर गोचर करेंगे, तो राजनीति के क्षेत्र में आपके लिए कोई नया परिप्रेक्ष्य खुल सकता है। हो सकता है आने वाले 2019 के जो इलेक्शन आ रहे हैं उसमें मेन इलेक्शन में आपके लिए कोई नया, आपको नई कोई अपॉर्चुनिटी मिल जाए। इसलिए राजनीति से जुड़े जो जातक हैं उनके लिए कन्या राशि के बहुत अच्छा समय जो है राहु के हिसाब से आ गया। उनको अपने अपने उसमें जो है अपनी पार्टी में कोई नई प्रकार का पद मिल सकता है, कोई ओहदा मिल सकता है। कई जातक जो टिकट के लिए प्रयास कर रहे थे उन्हें 2019 के इलेक्शन के लिए टिकट भी मिल सकता है। इस प्रकार राजनीति के हिसाब से कन्या राशि के जातकों के लिए अच्छा समय है।
और साथ ही ये बात ध्यान रखने की बात है कि 23 अप्रैल से लेकर 11 अगस्त के बीच में गुरु जो है वक्री रहेंगे, तो वो समय मैं आप लोगों के लिए विशेष लाभ का मानती हूँ। अगर आप कुछ नया करने का प्रयास कर रहे थे जिसमें काफ़ी कुछ पैसे की ज़रूरत होगी और कुछ बहुत अच्छा लगेगा कि काफ़ी अच्छे कॉन्टैक्ट्स वगैरह चाहिए, तो वो काम आप 11 अप्रैल से 23 अगस्त के बीच में करिए, उसमें काम में ज़्यादा सफलता आपको मिलेगी। साथ ही 19 नवंबर के बाद जो है गुरु आप आपके जो है फोर्थ हाउस में आ जाएंगे। गुरु और शनि जब आपके फोर्थ हाउस में आ जाएंगे तो मैं आपसे प्रार्थना है कि कन्या राशि के वो जातक जिनके घर में बुजुर्ग लोग हैं, माता पिता, सास ससुर, वो उनकी हेल्थ का ध्यान रखें, क्योंकि गुरु और शनि का जो है, गुरु शनि व केतु का आपके चौथे भाव पे गोचर और उसके सामने राहु केतु का अक्ष इस बात का संदेश दे रहा है कि घर में कोई बुजुर्ग व्यक्ति जो है आपके बीमार पड़ सकता है, उसकी हेल्थ का ध्यान रखिए। साथ ही आपके गुरु और शनि का चौथे भाव में गोचर इस बात का भी संदेश दे रहा है कि आपकी विदेश यात्रा, आकस्मिक विदेश यात्रा भी हो सकती है और आप अपना घर छोड़ के बाहर जा सकते हैं। और आपके नवंबर के बाद आपके खर्चों की स्थिति भी काफ़ी ज़्यादा बनेगी। साथ ही आपको सावधानी रखनी है अपनी अपनी ट्रैवलिंग वगैरह में। अगर आप कहीं ट्रैवलिंग वगैरह करने जाएं, कहीं यात्रा करने जाएं, तो आपको एक्सीडेंट से सावधानी रखनी है, क्योंकि हो सकता है जब केतु आपके अष्टम को देखेगा तो हो सकता है अचानक ही आपको यात्रा में कोई लूटपाट वगैरह की स्थिति हो जाए। इन सब चीज़ों से आपको सावधानी रखनी होगी। इसलिए नवंबर के बाद का समय जो है वो कन्या राशि वालों के लिए सावधानी रखने का है। ओवरऑल अगर हम देखें तो कन्या राशि वालों के लिए 2019 के महीने में, साल में काफ़ी कुछ अच्छी चीज़ें हैं। वो उनके संग भाग्य का भी साथ है, उनका विवाह होने की संभावना है, नौकरी के लिए बहुत अच्छा है। आप अगर घर से बाहर निकल के नौकरी करते हैं तो आपके लिए नए नए एस्पेक्ट्स हैं। इसके साथ ही मेरी प्रार्थना है कि जो दर्शक मेरा वीडियो देख रहे हैं वो कन्या राशि के अगर जातक हैं और उनको उसके बारे में कुछ प्रश्न पूछना है तो वो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। वो मुझे अपना डेट ऑफ बर्थ, टाइम और प्लेस दे सकते हैं, मैं उनके प्रश्नों का जवाब दूंगी। क्षमा चाहूंगी कि प्रश्न का जवाब देने में देरी हो सकती है क्योंकि मुझे सबके प्रश्नों का जवाब देना पड़ता है। साथ ही दर्शकों, जिन्होंने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया उन सबसे मेरी प्रार्थना है कि कृपया मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे जब भी मैं अपने वीडियो अपलोड करूं उसके नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप मेरा वीडियो देख सकें। नमस्कार दर्शकों, जय माता दी।